दोस्तों, nobel prize दुनिया के सबसे हाईएस्ट ऑनर्स में से एक है। दुनिया के सेवन बिलियन लोगों में से सिर्फ एक या दो लोगों को ये सम्मान हर साल दिया जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि एक ऐसी फैमिली भी थी जिसके हर मेंबर को nobel prize से सम्मानित किया गया था? जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ marie curie और उनके फैमिली की। आज की इस वीडियो में हम इसी महान साइंटिस्ट की बात करेंगे जिन्होंने अपनी डिस्कवरी से पूरी दुनिया की मदद की। दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत होती है 7 नवंबर 1867 से, जब पोलैंड में marie curie का जन्म हुआ। मैरी के फैमिली की फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं थी और उन दिनों लोग फीमेल एजुकेशन के खिलाफ थे। लेकिन क्योंकि उनके पेरेंट्स एजुकेशन बैकग्राउंड से थे, इसलिए मैरी को फिजिक्स और मैथमेटिक्स की नॉलेज घर से मिली। 10 साल की उम्र में मैरी स्कूल जाने लगी, लेकिन इसी साल उनकी माँ का देहांत हुआ। ईयर 1883 में उन्होंने गोल्ड मेडल के साथ अपनी ग्रेजुएशन पूरी की। अब क्योंकि सोसाइटी वुमेन एजुकेशन को सपोर्ट नहीं करती थी, इसलिए उन्होंने अपनी बहन के साथ एक फ्लोटिंग यूनिवर्सिटी में प्रवेश लिया, जहां सोसाइटी से छिपाकर महिलाओं को पढ़ाया जाता था। इसके बाद भी आगे की पढ़ाई के लिए उनके पास पैसे नहीं थे, इसलिए मैरी ने अपनी बहन के साथ डील की। पहले मैरी काम करके अपनी बहन की पढ़ाई के लिए पैसे भेजेंगी और फिर दो साल बाद उनकी बहन उनके लिए पैसे भेजेंगी। इस तरह कई मुश्किलों से लड़कर मैरी ने पढ़ाई की। पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने फ्लोटिंग यूनिवर्सिटी में पढ़ाना शुरू किया और साइड बाय साइड अपनी साइंटिफिक रिसर्च शुरू की। ईयर 1891 में उन्होंने फ्रांस जाकर यूनिवर्सिटी ऑफ पेरिस में प्रवेश लिया। ईयर 1894 में उन्होंने अपनी सेकेंड डिग्री प्राप्त की। मैरी को फ्रांस में एक लैब की ज़रूरत थी जहां वो रिसर्च कर सकें। उनके एक फिजिसिस्ट दोस्त ने उन्हें पीरी क्यूरी से मिलाया, जिनके पास एक लैब का एक्सेस था। मैरी और पीरी ने आगे जाकर ईयर 1895 में शादी की। मैरी और पीरी ने एक्सरेज की डिस्कवरी के बाद यूरेनियम पर रिसर्च करना शुरू किया और रेडियो एक्टिविटी की खोज की। उन्होंने ये भी बताया कि ये radio active rays cancer treatment में भी यूज़ किए जा सकते हैं। रेडियो एक्टिविटी एक ग्राउंड ब्रेकिंग डिस्कवरी थी, लेकिन उन दिनों जेंडर इनइक्वालिटी की वजह से nobel prize कमेटी ने सिर्फ हेनरी बकरल और पीरी क्यूरी को nobel prize देने का फैसला लिया। nobel prize कमेटी के एक वुमन एडवोकेट ने इस बात का विरोध किया और पीरी क्यूरी के कंप्लेंट के बाद उन्होंने मैरी को भी nobel prize देने का फैसला लिया। इस तरह ईयर 1903 में मैरी दुनिया की पहली nobel prize जीतने वाली महिला बनी। nobel prize के बाद पीरी क्यूरी को यूनिवर्सिटी ऑफ पेरिस में प्रोफेसर के तौर पर नियुक्त किया गया, लेकिन ईयर 1906 में एक रोड एक्सीडेंट में उनकी मौत हुई। इसके बाद मैरी को यूनिवर्सिटी ऑफ पेरिस में प्रोफेसर का पद ऑफर किया गया।
यूनिवर्सिटी ऑफ पेरिस को ज्वाइन करने के बाद उन्होंने radium इंस्टीट्यूट को ज्वाइन किया और अपनी रिसर्च जारी रखी। मैरी ने radium और polonium इन दोनों एलिमेंट्स को डिस्कवर किया, जिसके लिए ईयर 1911 में उन्हें दूसरे nobel prize से सम्मानित किया गया। वर्ल्ड वॉर के दौरान मैरी ने सोल्जर्स की मदद के लिए मोबाइल रेडियोग्राफिक यूनिट्स बनाए। मैरी सोल्जर्स की मदद के लिए अपने nobel prize तक बेचने के लिए तैयार थी, लेकिन फ्रेंच गवर्नमेंट ने उनके nobel prize लेने से इनकार कर दिया। मैरी को वर्ल्ड वॉर के बाद आइंस्टाइन के साथ भी काम करने का मौका मिला। उन दिनों लोग रेडिएशन के खतरे के बारे में नहीं जानते थे और मैरी दिन भर उनके संपर्क में रहती थी। यहाँ तक कि लेक्चर्स में भी मैरी इन रेडियो एक्टिव मटेरियल्स को अपने साथ ले जाती थी। 4 जुलाई 1934 में इसी रेडिएशन की वजह से मैरी की मौत हुई। मैरी को अपनी ज़िंदगी में कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने अपना काम जारी रखा। मैरी के अलावा आज तक किसी को भी साइंस फील्ड में दो nobel prize नहीं मिले हैं। मैरी ने अपनी दो बेटियों को भी काफ़ी अच्छी शिक्षा दी, जिसके चलते उनकी बड़ी बेटी इरिन को 1935 में nobel prize इन केमिस्ट्री और छोटी बेटी ईव को 1965 में नोबेल पीस प्राइज़ दिया गया। इस तरह marie curie की फैमिली दुनिया की एकमात्र ऐसी फैमिली है जिसके हर मेंबर को nobel prize मिला हो। दोस्तों, marie curie को बचपन से ही कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा, लेकिन इन सभी मुश्किलों से लड़कर उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की। अपने पति के गुजर जाने के बाद भी उन्होंने दोनों बेटियों को संभाला और अपनी रिसर्च जारी रखी। आज उन्हीं की बदौलत रेडियो एक्टिव मटेरियल्स को एनर्जी प्रोडक्शन, कैंसर ट्रीटमेंट और कई अन्य फील्ड्स में यूज़ किया जाता है। ईयर 2009 में एक पोल द्वारा उन्हें most inspirational woman in science घोषित किया गया। ईयर 2019 में उनके ऊपर रेडियो एक्टिव नामक एक फिल्म बनाई गई। marie curie को जितने ऑनर्स दिए जा चुके हैं, उतने शायद ही किसी और को आज तक मिले होंगे। सोसाइटी की हर मुसीबत से लड़कर अपनी डिस्कवरी से पूरी दुनिया को बदलने वाली इस महान साइंटिस्ट को मेरा सलाम।